देश के आवाम को कैसे न्याय मिले, इसीलिए इस यात्रा के दौरान भारत जोड़ने के साथ साथ देश को न्याय दिलाने के लिए bharat jodo nyay yatra का नाम दिया गया है। यात्रा का मकसद चुनाव जीतना नहीं है। Rahul Gandhi जी को शायद हमको लग रहा है कि अभी भी समझने में लोग देरी कर रहे हैं। अगर जदयू के नेता कोई माननीय नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं, संयोजक के रूप में देखना चाहते हैं, तो इसमें क्या गलत है?
नमस्कार, मेरा नाम चंद्रशेखर, आप देख रहे हैं Vimarsh News. देखिए, Rahul Gandhi Bharat jodo yatra के बाद अब bharat jodo nyay yatra पे निकले। हमारे साथ बात करने के लिए samir kumar singh हैं, congress के एमएलसी हैं। इन मुद्दों को किस तरह से देखते हैं, इनसे बात करेंगे। सबसे पहले सर स्वागत।
आपका भी बहुत धन्यवाद।
Rahul Gandhi Bharat jodo yatra के बाद bharat jodo nyay yatra पे निकले हैं, क्या कुछ संकेत रहेगा?
देखिए, bharat jodo yatra देश में एकता अखंडता को कायम करने के लिए, सामाजिक सद्भावना को बनाए रखने के लिए Rahul Gandhi जी ने यात्रा की थी। उसका फलाफल बहुत ही अनुकूल हुआ और भाईचारा स्थापित करने में वो सफल रहे। अब जो है सो bharat jodo yatra के साथ साथ न्याय यात्रा भी जोड़ा इसलिए गया है कि देश में बेरोजगारों को रोजगार देने में सरकार सफल नहीं रही, किसानों का हित करने में सफल नहीं रही, महिलाओं को सम्मान देने में सफल नहीं रही, कोई बड़े उद्योग कल कारखाने लगाने में सफल नहीं रही। तो स्वाभाविक रूप से देश के आवाम को कैसे न्याय मिले, इसीलिए इस यात्रा के दौरान भारत जोड़ने के साथ साथ देश को न्याय दिलाने के लिए bharat jodo nyay yatra का नाम दिया गया है। और Rahul Gandhi जी 14 जनवरी को मणिपुर से प्रस्थान करेंगे और 20 मार्च को समापन करेंगे यात्रा का महाराष्ट्र में।
क्या लगता है सर, जिस प्रकार से bharat jodo nyay yatra निकाले थे तो कुछ राज्यों में congress का जो है पकड़ मजबूत हुई थी और आने वाले दिनों में लोकसभा का चुनाव है, तो क्या लगता है जिस तरह से राज्यों में चुनाव के नतीजे में congress प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाई थी, लोकसभा में भी इसका असर देखने को मिलेगा?
देखिए, यात्रा का मकसद चुनाव जीतना नहीं है। Rahul Gandhi जी को शायद हमको लग रहा है कि अभी भी समझने में लोग देरी कर रहे हैं। Rahul Gandhi देश में सामाजिक समरसता कैसे पैदा हो, देश विकास की ओर कैसे अग्रसर हो, जो पुरानी परंपरा रही है भाईचारा का वो कैसे लौटे, इसके लिए वो प्रयासरत है, न कि congress पार्टी कैसे सत्ता में आ जाए, वो कैसे प्रधानमंत्री बन जाए, उसकी चिंता उनको नहीं है। उनकी चिंता सिर्फ मोदी जी को है कि देश को सांप्रदायिक भट्टी में झोंक करके भी, धार्मिक उन्माद पैदा करके भी वो बार-बार प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं और जब भी चुनाव आता है तो देश को धार्मिक उन्माद में डाल देने का काम करते हैं। लेकिन इनकी यात्रा का मकसद यही है कि सद्भावना पैदा करना। और अब जो भारत जोड़ो यात, न्याय यात्रा की शुरुआत होने जा रही है, इससे जो जस्टिस नहीं मिला है देश के आवाम को, उसके लिए उस यात्रा के दौरान एक माहौल पैदा करेंगे और सरकार से मांग करेंगे।
मीडिया में खबर चल रही है कि नीतीश कुमार को इंडिया अलायंस की संयोजक बनाई जाएगी।
ये मीडिया में खबर चल रही होगी, लेकिन ऐसी अभी कोई बात नहीं है। न नीतीश बाबू इस बात के लिए इच्छुक हैं और congress पार्टी उनके बनने का कहीं विरोध में नहीं है, ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ। नीतीश बाबू किसी पद के लायक हैं, ये भी मैं बताना चाहता हूँ। इसलिए जब उनके बनने की बात होगी तो आम सहमति से हो जाएगी। नीतीश बाबू के भावना का तो आदर होगा है नहीं कि नीतीश बाबू क्या चाहते हैं, वो तो अपने स्वयं अपनी भावना को मीटिंग में रखेंगे। इंडिया गठबंधन के निर्माण में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है, हमारे सम्मानित नेता हैं वो। इसीलिए ये सब बात बार बार अफवाह उड़ाया जाता है कि ये हो रहा है तो संयोजक नहीं बनने से वो नाराज हो गए हैं। अभी जब चर्चा ही नहीं हुई है तो नाराज कहाँ से होने का सवाल उठता है। कोई व्यक्ति मैंने जिस जिस पौधे को खुद लगाया हो और उसी को मुरझाते हुए देखना चाहेगा क्या? तो जिस इंडिया गठबंधन के निर्माण में उनको भूमिका रही है, क्या चाहेंगे कि इंडिया गठबंधन कमजोर हो जाए? इसलिए नीतीश बाबू के बारे में लोग भ्रम फैला रहे हैं, खास करके कुछ मीडिया के साथी भी इस भ्रम फैलाने का काम कर रहे हैं। हम मीडिया के उन साथियों को चाहेंगे कि उन्हें सद्बुद्धि हो और इस तरह से हम लोगों के बीच में बिखराव पैदा करने की कोशिश से बचें।
जदयू के कई नेता कह रहे हैं कि नीतीश कुमार को संयोजक बनाया जा सकता है, इधर आप बोल रहे हैं अफवाह फैलाया जा रहा है।
नहीं, वो मांग करते हैं कि उनको बनाया जाना चाहिए, वो मांग कर रहे हैं, वो स्वाभाविक प्रक्रिया है। अपने नेता को कोई ऊंचे पद पर क्यों नहीं देखना चाहेगा? क्यों नहीं चाहेगा जदयू का नेता कि प्रधानमंत्री बन जाए? congress का नेता क्यों नहीं चाहेगा कि Rahul Gandhi प्रधानमंत्री बन जाए? अगर जदयू के नेता कोई माननीय नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं, संयोजक के रूप में देखना चाहते हैं, तो इसमें क्या गलत है? लेकिन ऐसी कोई चर्चा नहीं है, वो मांग कर रहे हैं, तो मांग तो कोई भी कर सकता है। congress का वर्कर कह देता है कि हम Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनते देखना चाहते हैं, तो वो तो उसकी इच्छा है, भावना है कार्यकर्ताओं की। तो उसी तरह जदयू के कोई कार्यकर्ता अपनी भावना व्यक्त करते हैं, उससे हम लोगों को कोई आपत्ति नहीं है।
बीजेपी के कई नेता कह रहे हैं कि जिस प्रकार से ललन सिंह को राष्ट्रीय पद से इस्तीफा देने के बाद नीतीश कुमार खुद को राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में ढाल लिए हैं, तो कहीं ना कहीं इससे congress जो है, इंडिया अलायंस जो है दबाव में आ गई है, इसलिए नीतीश कुमार को संयोजक बनाने की बात कर रही है।
देखिए, जदयू के अंदर एक माहौल पैदा किया गया और उसमें ललन सिंह ही अगुवा थे कि जदयू के सम्मान नेता नीतीश बाबू हैं, इसीलिए उनके नेतृत्व में पार्टी मजबूत होगी, एकजुट रहेगी, कहीं कोई मरमरिंग नहीं रहेगी। इसलिए पार्टी को मजबूत और संगठित करने के लिए खुद नीतीश बाबू ने कमान संभाल लिया है। इसलिए कहीं कोई उस उनके दल के अंदर कोई राजनीति है, कोई तीन तिकड़म है, मैं नहीं समझता हूँ।
सीट शेयरिंग को लेकर भी सर सवाल हो रहा है कि इसका जो है मतलब परिणाम बहुत जल्द देखने को मिलेगा।
हाँ, निश्चित रूप से मिलेगा। आपस में जदयू के लोग आपस में बात कर रहे हैं, राजद वाले आपस में बात कर रहे हैं, congress के लोग भी अब किस किस सीट पर हम लड़ सकते हैं, कौन सा हमको अपने गठबंधन के नेताओं से बातचीत करना है, मांग करना है, वो चर्चा चल रही है। हमको लगता है कि हफ्ता दिन के अंदर ये सब चीज़ आपको खुलासा हो जाए।
चलिए, तो ये हमारे साथ थे congress के एमएलसी samir kumar singh, जिन्होंने rahul gandhi के न्याय यात्रा और सीट शेयरिंग को लेकर अपना प्रतिक्रिया दिया। बाकी बात आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।